वहीं हेमाराम के मुद्धे पर बीजेपी प्रदेश अध्यक्षो डोक्र सतीश पूनिया का कहना है कि हेमाराम का इस्तीफ़ा कॉंग्रिस के अंतरकल है कि तरफ इशारा करता है। सतीश पूनिया से खास बाचीत के हमारे सेयोगी एश्वरे प्रधानी। हेमाराम चौधरी का इस्तीफ़ा, इस्तीफ़े को लेकर फिर से सियासत तेज है, कई तरीके की बाते कही जा रही है, हलांकि इस्तीफ़े में कुछ लाइन्स जो है उनका उलेक्ष नहीं किया गया है, कारण क्या है, लेकिन एक बड़ी खबर है इस वक्त की, इससे लेकर हम प अचली बार तो काफी सारे लगे थे, इस बार तो उन्होंने स्तीफ़ा दिया है, लेकि वैसे पहले तो सीधे तोर पर ये कॉंग्रेस की अपनी ही अंदूरनी सियासत है, दूसरा मैंने सदन में उनको सुना कई बार, कि जब वो कुछ समुद्दों को लेकर सरकार के इसका मतलब ये है कि वो साफतोर पर सरकार के कामकाज से संतुष नहीं थे, और जो रवया सरकार का रहा होगा, उसमें कहीं ने कहीं उनमें संतुष रहा होगा, और उस वज़े से इस्तिफ़ा उन्होंने दिया है, मैं देखा है, लेकिन इसके पीछे की कहानी क्या और भव है, उसमें सुराख हो चुका है, इसी के साथ है, ये तो सावित हो ही रहा है, क्योंकि पिछली बार जब जेट साल पहले सारा गटना करम हुआ, पार्टी का एक तब का पूरा नारा जो के दूर बैठा रहा, और अपनी पार्टी के प्रदेश अदिक्स को डिप्टी चेप म हो सकता है, लेकिन आगे क्या होगा, जैसे मैंने का कि अभी उसका आकलन नहीं किया जा सकता है, क्योंकि हेमाराम जी की अपनी कुछ छेत्र को लेके कुछ मांगें रहती हैं, उस पर सरकार की तरफ से कुछ एक्शन होता नहीं है, पिसले दिन हमने देखा कि कुछ और भी इसी के साथ एक बड़ी बात ये है कि कॉंग्रेस टूल कुट किट का मुद्दा है, जिसे लेकर आपने बयान भी दिया था थोड़ी देर पहले, ये जो मुद्दा है इसे लेकर भारतिय जनता पार्टी क्योंकि इस वक्त लोगों को जो जरूरत है वो कोरोना में एक दूस दिलकर ही लड़ना था, लेकिन ये दुर्भाग्य है कि कॉंग्रेस ने जिस तरीके का सियासत की खास तोर पर प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर सतीश पूनिया ने खास बातचीत की है, फास्ट इंडिया न्यूस के साथ दो बड़े मुद्दे जिनको लेकर भी अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त की है कैमरा परसन इकबाल के साथ अश्वरे प्रदान, फास्ट इंडिया न्यूस, जैपो